ये जो स्क्रीनशॉट दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें लिखा हुआ है कि P to P lending is unsecured, यानी कि पी टू पी लेंडिंग असुरक्षित है और हम कोई रिस्क फ्री रिटर्न की या नो डिफॉल्ट की गारंटी नहीं देते। We do not guarantee any risk free return और नो डिफॉल्ट्स। और स्क्रीनशॉट देखिए दोस्तों, ये दूसरा स्क्रीनशॉट आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें लिखा हुआ है there is no guarantee of liquidity by 12% club, यानी कि लिक्विडिटी की कोई गारंटी नहीं है। अभी हम इन चीज़ों को समझेंगे, मैं आपको जस्ट एक बार पॉइंटर्स बता दूं, इसके बाद इनको डिटेल में मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको। एक और स्क्रीनशॉट दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और ये तीसरा स्क्रीनशॉट है। इसमें लिखा हुआ है कि सारे लोन तीन महीने के लिए दिए जाते हैं और तीन महीने बाद ऑटोमेटिकली प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का अमाउंट आपके रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट से पुल कर लिया जाता है, यानी कि आपको पता भी नहीं चलेगा और कानों कान आपके बैंक अकाउंट से ये सारा लोन जो आपने लिया था वो प्रिंसिपल और उसका जो इंटरेस्ट आपको पे करना है वो सारा अमाउंट आपके बैंक अकाउंट से, रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट से खींच लिया जाएगा, आपको कानों कान खबर भी नहीं होगी। तो दोस्तों 12% क्लब के बारे में आपको कई लोगों ने बताया होगा, कई वीडियोस आपने देखे होंगे जहां पर आपको बेनिफिट्स इसके एक्सप्लेन किए गए होंगे। बट दोस्तों इस तरीके की डिसएडवांटेजेस यहाँ आपको सिर्फ MyCompany चैनल पर मिलती हैं, इसलिए दोस्तों MyCompany चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी से। मेरा नाम है vikas meena, आप देख रहे हैं MyCompany. दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक Disclaimer देना चाहता हूं, मैं 12% क्लब का कोई विरोध नहीं कर रहा हूं, यहां पर मैं इनको डिफेम करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, मैं जस्ट इनकी जो लिमिटेशंस हैं, जो कमियां हैं, उनको आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं। इनफैक्ट मैंने तो यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है 12% क्लब का। इन लिमिटेशंस को देखने के बाद अगर आपको लगता है कि ये Safe है और आप अपना अकाउंट यहाँ पर बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आपका welcome है, नीचे जाइए लिंक पर और आप वहाँ पर जाकर अपना अकाउंट बना सकते हैं। बट दोस्तों पहले इस वीडियो को कंप्लीट एक बार ज़रूर देख लीजिए, सारी डिसएडवांटेजेस को, सारी लिमिटेशंस को एक बार जान लीजिए ताकि आपको डिसीजन लेने में हेल्प हो सके। तो दोस्तों छोटी लिमिटेशन के साथ मैं स्टार्ट करना चाहता हूँ। पहली लिमिटेशन दोस्तों यहाँ पर यह है कि जो इंटरेस्ट ये देते हैं वो दोस्तों सिंपल इंटरेस्ट होता है, वो कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं होता है। तो जैसे ही हम आपके अकाउंट में, आपके 12% क्लब के अकाउंट में ये इंटरेस्ट आता है, वैसे ही आप उसे दोस्तों निकाल करके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर पड़े पड़े उसको कोई इंटरेस्ट आपको मिलने वाला नहीं है। दूसरी लिमिटेशन दोस्तों यहाँ पर यह है कि यहाँ पर आपको ईमेल आईडीज तो कई सारी दे रखी हैं कस्टमर सपोर्ट के लिए, लेकिन दोस्तों कस्टमर सपोर्ट के, के लिए इन्होंने अभी कोई लैंडलाइन नंबर, कोई कॉन्टैक्ट नंबर दोस्तों इन्होंने अभी लॉन्च नहीं किया नहीं किया है। इसका मतलब ये है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों आपको ईमेल्स के थ्रू ही इन्हें कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। कोई कॉन्टैक्ट नंबर यानी कि कोई मोबाइल नंबर, कोई लैंडलाइन नंबर अभी अवेलेबल नहीं है, कोई टोल फ्री नंबर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। अब इसके बाद दोस्तों तीसरी लिमिटेशन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जिस तरीके से स्टॉक्स में, म्यूचुअल फंड्स में या क्रिप्टो करेंसीज में आप 100, 200, 500 रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं, यहाँ पर आप उतने छोटे अमाउंट के साथ स्टार्ट नहीं कर सकते। यहाँ पर आपको एटलीस्ट दस हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट करनी होगी, तभी आप यहाँ पर बोरोइंग या लेंडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और जो मैक्सिमम लिमिट है दोस्तों इन्वेस्टमेंट की वो है 10 लाख रुपए। हालांकि 50 लाख रुपए तक भी दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक नेटवर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पर देना होता है, उसके बाद आप 50 लाख रुपए तक भी इन्वेस्ट कर सकते हैं।
अब इसके बाद दोस्तों चलते हैं अगले पॉइंट पर। दोस्तों अगला पॉइंट आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप साइमल्टेनियसली दोनों काम करने की सोच रहे हैं, अगर आप बोरोइंग और लेंडिंग दोनों काम करना चाहते हैं, यानी कि पैसा देना भी चाहते हैं और पैसा लेना भी चाहते हैं, तो वो काम दोस्तों आप यहाँ पर नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर या तो आप बोरोवर बन सकते हैं, यानी कि पैसा उधार ले सकते हैं, या आप लेंडर बन सकते हैं, यानी कि उधार देने वाला बन सकते हैं। कोई एक रोल आप यहाँ पर प्ले कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ उन स्क्रीनशॉट्स के बारे में जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाए थे। तो दोस्तों पहला जो स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिखाया था उसमें दोस्तों लिखा हुआ था कि यहाँ पर पी टू पी जो लैंडिंग जो है दोस्तों वो अनसिक्योर्ड होती है। ये इन्होंने काफ़ी रिगोरस प्रोसेस बना रखा है, काफ़ी कोशिशें ये करते हैं, उसके बावजूद भी ये कहते हैं कि हम रिस्क फ्री रिटर्न्स की और नो डिफ़ॉल्ट्स की गारंटी नहीं दे सकते। यानी कि जो बोरोवर है जिसने पैसा उधार लिया है, हो सकता है वो पैसा ना चुकाए, अगर वो कोई बिजनेस करता है वह उसका बिजनेस में लॉस हो गया है या कोई दूसरी वजह से उसका लॉस हो गया है, तो हो सकता है वो पैसा ना चुका पाए, तो नो डिफ़ॉल्ट्स की ये गारंटी नहीं देते हैं। इसके बाद ये कहते हैं कि हमने सॉफ्ट रिकवरी का एक प्रोसेस बना रखा है और हम रिकवरी के लिए कलेक्शन प्रोसेस भी हमारा है, बट दोस्तों उसके बाद भी ये लोग गारंटी नहीं दे सकते कि आपका पैसा वापस आएगा ही आएगा। हालांकि इन्होंने एक यहाँ पर एक एग्जांपल देकर के बताया है, ये कहते हैं कि जब आप पैसा हमें लेंड करते हो, जब पैसा आप उधार देते हो किसी को, तो वहाँ पर क्या होता है कि उस पैसे को ये कई सारे लोगों के बीच डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। एक एग्जांपल से बताते हैं कि अगर हमने तीन हज़ार रुपये दिए हैं तो ये तीन हज़ार रुपये को सौ लोगों के बीच डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो वहाँ पर क्या होगा, अगर एक बोरोवर, कोई एक बोरोवर, कोई एक उधार लेने वाला अगर बैंकरप्ट हो जाता है, डिफ़ॉल्ट कर जाता है, पैसा नहीं चुका पाता, तो उस केस में आपके सिर्फ तीस रुपये का लॉस होता है। तो इस तरीके से जो आपका अमाउंट है, जो रिस्क है, उसको ये कम कर देते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों सेकंड स्क्रीनशॉट की। सेकंड स्क्रीनशॉट में दोस्तों मैंने बताया था, तो दोस्तों वहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है कि अगर बहुत सारे लोग एक साथ पेमेंट विड्रॉ करने के लिए आते हैं तो क्या वहाँ पर पैसा विड्रॉ हो जाता है। तो दोस्तों इस केस में जो 12 परसेंट क्लब है वो ये कहता है कि अगर बहुत सारे लोग एक साथ पैसा विड्रॉ करने के लिए आते हैं तो हम ये गारंटी नहीं देते कि आपको तुरंत पैसा मिल जाएगा, यानी कि लिक्विडिटी की ये कोई गारंटी नहीं देते। ये कहते हैं कि जो टेन्योर होता है मैच्योरिटी का, जो भी लोन आप देते हैं उसकी मैच्योरिटी का एक टेन्योर होता है, वो जनरली छः महीने का, तीन महीने का होता है। तो उससे पहले अगर बहुत सारे लोग पैसा निकालने के लिए आ जाते हैं तो हो सकता है कि उनको पैसा वापस मिलने के लिए थोड़ा वेट करना पड़े। तो ये कहते हैं कि अगर बहुत सारे लोग एक साथ पैसा विड्रॉ करने के लिए आ जाते हैं तो वहाँ पर हो सकता है कि आपको पैसे निकालने में, आपका पूरा पैसा वापस आने में छः महीने तक का टाइम लग जाए। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर थोड़ा टाइम लग सकता है, लिक्विडिटी की यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम रह सकती है। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अगली स्क्रीनशॉट की, जो अगला डिसएडवांटेज है, अगला लिमिटेशन है, वो दोस्तों लिमिटेशन ये है कि यहाँ पर मैंने बताया था कि जो लोन्स होते हैं वो तीन से छः महीने के लिए होते हैं। तो ये पूछते हैं कि एक क्वेश्चन है यहाँ पर कि when do I repay repay back, यानी कि अब मैं मुझे अपना पैसा जो है जो मैंने बोरो किया है वो कब मुझे वापस देना होगा। तो दोस्तों इसमें इन्होंने जवाब लिखा हुआ है कि आपको रीपेमेंट की कोई टेंशन करने की जरूरत नहीं है, हम खुद आपके बैंक अकाउंट से पैसा पुल कर लेंगे।
तो ये दोस्तों एक थोड़ी सी लिमिटेशन मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक लगी यहाँ पर। बाकी इन चीज़ों में और कोई बड़ी समस्या नहीं है। यहाँ पर ये कहते हैं कि तीन महीने का टाइम होता है आपके लोन की मैच्योरिटी का, तीन महीने तक का लोन आपको दिया जाता है। अगर तीन महीने के अंदर आप अपना पैसा पेमेंट वापस नहीं करते हैं तो आपके बैंक अकाउंट में, रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट में जो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का अमाउंट बनता है उसे हम ऑटोमेटिकली डिडक्ट कर लेंगे। अब इसके बाद दोस्तों एक लास्ट लिमिटेशन और है जो है बोरोवर्स के लिए, यानी कि जो पैसा उधार लेते हैं उन लोगों के लिए। दोस्तों इनको मैं बता दूं कि ये दस हज़ार रुपये से लेकर के एक लाख रुपये तक का लोन ले सकते हैं। इससे ज़्यादा लोन की फैसिलिटी अभी 12 परसेंट क्लब ने प्रोवाइड नहीं कर रखी है, तो कोई बहुत बड़ा लोन ये लोग नहीं दे रहे हैं। ये ये मेनली जो ऐप है वो दोस्तों इन्वेस्टर्स के लिए ही होने वाला है। जो लोग इंटरेस्ट अर्न करना चाहते हैं ट्वेल्व परसेंट, वो यहाँ पर अपना पैसा डाल करके ट्वेल्व परसेंट का डेली इंटरेस्ट अर्न कर सकते हैं। दोस्तों ये कुछ लिमिटेशंस हैं, हालांकि लिमिटेशंस कोई ऐसी बड़ी सीरियस नहीं है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि 12 परसेंट क्लब को डिफेम करने का मेरा कोई पर्पज़ नहीं है। सिर्फ जो पॉइंट्स हैं नेगेटिव पॉइंट्स वो आपको कोई और नहीं बताता है, इसलिए मैंने आपको ये एक्सप्लेन किए हैं। इन पॉइंट्स को जानने के बाद सोच सोच के समझ के आप यहाँ पर अपना अकाउंट बना सकते हैं। मैंने दोस्तों नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाकर आप अपना अकाउंट ज़रूर बना सकते हैं और स्टार्ट करके देख सकते हैं। दोस्तों कुछ डेली अर्निंग आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ एक्सेस में अमाउंट पड़ा हुआ है आपके सेविंग्स अकाउंट में, तो दोस्तों उसे ट्रांसफ़र करके इंटरेस्ट अर्न करने में कोई हर्ज नहीं है। तो लिंक दोस्तों नीचे आपको मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप सेफर इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं, जांची परखी निवेश के विकल्पों को चुनना चाहते हैं, जैसा कि क्रिप्टो करेंसी में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो दोस्तों वहाँ पर मैंने वजीरएक्स का लिंक नीचे दिया हुआ है। अगर आप शेयर्स में इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो दोस्तों Upstox का लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है। इन दोनों ही जगह दोस्तों मैं खुद अपना क्रिप्टो करेंसी और खुद स्टॉक्स में, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करता रहता हूँ, इन दोनों ही प्लेटफॉर्म्स का यूज़ करके। तो आप भी दोस्तों इन प्लेटफॉर्म्स का यूज़ करके अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों साथ ही साथ आप मुझे फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा यूज़र नेम है MyCompany zero five seven. दोस्तों इसी तरीके के नॉलेजेबल वीडियोस के लिए देखते रहिए MyCompany को। मैं मिलूंगा नेक्स्ट संडे दोपहर बारह बजे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।